हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-02 आधुनिक विश्व का यूनिट 8 करने जा रहे हैं। दोस्तों, यूनिट 8 के अंदर में हम पढ़ेंगे एक शॉर्ट वीडियो की मदद से कौन-कौन से टॉपिक आते हैं, कौन-कौन से चैप्टर बनते हैं और किस तरह के क्वेश्चंस Exam में पूछे जा सकते हैं और उन क्वेश्चंस का आंसर हम कैसे लिखेंगे, इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले इस वीडियो के अंदर में। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, यूनिट 8 के अंदर में हमें पढ़ना है हिंसा और दमन। ठीक है, किस प्रकार से हिंसा का जन्म हुआ, किस प्रकार से उसको दमन किया गया, दबाया गया, उसके बारे में हम यहाँ पे यूनिट 8 के अंदर में पढ़ेंगे। और टोटल 3 चैप्टर आते हैं, ठीक है, जिसके अंदर हमारा पहला चैप्टर है आधुनिक युद्ध। आधुनिक युद्ध है क्या? तो आधुनिक युद्ध के अंदर में टोटल 3 तरह के युद्ध होते हैं। सीमित युद्ध, जो जहाँ पे आ, तकनीकों का उपयोग सीमित मात्रा में किया जाता है, जान माल की हानि सीमित होती है, ठीक है, मतलब जो संसाधन है वो सीमित है, सीमित युद्ध के अंदर में। आधुनिक युद्ध आज के ज़माने का युद्ध होता है जहाँ पे नए नए तकनीकों का उपयोग किया जाता है, ठीक है, जहाँ पे तकनीकों का विकास, जो तकनीक के क्षेत्र में जो प्रगति हुई उसका उपयोग की मदद से युद्ध लड़ा जाता है, तो वो होता है आधुनिक युद्ध। और तीसरा जो होता है संपूर्ण युद्ध, जहाँ पे हर तरह के हथियारों का यूज़ किया जाता है, जान माल की हानि भी ज़्यादा होती है और गोला बारूद बम जो भी आपके पास हथियार है ना, जो भी आपके घर के अंदर में हथियार पड़े, सभी तरह के हथियारों का उपयोग किया जाता है, हर तरह के क्षेत्र में उसका उपयोग किया जाता है, तो वो कहलाता है संपूर्ण युद्ध। संपूर्ण संपूर्ण युद्ध है, आज के समय में उसका जो स्वरूप है बहुत ज़्यादा परिवर्तन हुआ। साइबर वॉर के तौर पे भी हम संपूर्ण युद्ध को देखते हैं, जैविक वॉर के तौर पर भी, जैसे कोरोना वायरस फैला, ये भी एक तरह का संपूर्ण युद्ध के तौर पे ही देखा गया, ठीक है। मतलब इसका क्या तरीका चेंज हो गया है। पहले क्या था कि भैया युद्ध के क्षेत्र में जाओ, आप अपने गाड़ी लेकर, हथियार लेकर आओ, सेना लेकर आओ, उसे लड़ रहे, पर यहाँ पे थोड़ा मॉडर्न तरीके से लड़ा जा रहा है, तो यहाँ पे संपूर्ण युद्ध का तरीका भी चेंज हुआ है, ठीक है, अलग अलग तरीके से यहाँ पे प्रताड़ित किया जाता है। समझ में आता है युद्ध के तकनीक में बदलाव किस प्रकार से हुआ, ठीक है, किस तरह से परिवर्तन आया, ये यहाँ पे एक क्वेश्चन ये बन जाता है इंपॉर्टेंट। तीन तो ये बनते हैं कि कौन कौन से युद्ध किस प्रकार के हैं आधुनिक युद्ध के अंदर में, आ, सीमित युद्ध, आधुनिक युद्ध और संपूर्ण युद्ध, ये तीनों एक क्वेश्चन के तौर पे देखे जाते हैं। और दूसरा क्वेश्चन ये बनता है युद्ध के तकनीक में परिवर्तन। पहले के टाइम पे इंडिया का अगर मैं बात करूँ तो तलवार भालों से युद्ध लड़ा जाता था, ठीक है, उसके बाद अंग्रेज आए, उन्होंने गोलियां सिखाई, उसके बाद तोपों का निर्माण किया जाने लगा, तोपों से युद्ध लड़ा जाने लगा। धीरे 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 आज हमारे पास टैंक, तेजस विमान और परमाणु बम है, ठीक है, उनके थ्रू हम लड़ते हैं। साउंड से भी ज़्यादा स्पीड में चलने वाले हमारे पास हथियार हैं, ठीक है, अग्नि जैसे मिसाइलें हैं, तो ये चीज़ों का उपयोग किया जाने लगा। ब्रह्मोस जैसे मिसाइलें जो अभी पाकिस्तान पे हमने दाग दिया था मज़े मज़े में, तो इस तरह की चीज़ें थी। तो यहाँ पे तकनीक में किस तरह से विकास हुआ, आधुनिक युद्ध क्या है, उसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनता है, ठीक है, समझ में आता है। दूसरा चैप्टर आता है हमारा यहाँ पर अट्ठाईसवां नंबर का, संपूर्ण युद्ध क्या है। संपूर्ण युद्ध मतलब क्या, जहाँ पे पूरी तरीके से युद्ध लड़ा गया, जो भी ऊपर भी मैंने बताया था, वहाँ पे टॉपिक को निकाल कर यहाँ पे पूरा चैप्टर दे दिया। संपूर्ण युद्ध की धारणा क्या है, इसको लेकर एक क्वेश्चन बन जाता है कि संपूर्ण युद्ध की धारणा से आप क्या समझते हैं, बताइए। देखो, जहाँ पर हर तरीके से युद्ध लड़ा जा रहा हो, ठीक है, चाहे वो साइबर क्राइम हो, ठीक है, चाहे आपका जैविक वॉर हो, वहाँ पे किसी भी तरीके से हर क्षेत्र के अंदर में युद्ध हो रहा हो, हर राजनीतिक हो, चाहे आपका सांस्कृतिक हो, हर तरह से क्षेत्र में लड़ाई लड़ा जा रहा है, तो वो संपूर्ण युद्ध के क्षेत्र में आता है, जहाँ पे जान माल की हानि भी ज़्यादा होती है, हथियारों का उपयोग भी ज़्यादा किया जाता है और अलग अलग तकनीकों का उपयोग भी ज़्यादा किया जाता है, तो संपूर्ण युद्ध आता है। और कहा जाता है कि संपूर्ण युद्ध में मानव जीवन में किस तरह से परिवर्तन लाया, ये आपको आंसर लिख कर देना, अपने आप से बताना है, ठीक है, कि युद्ध से जो संपूर्ण युद्ध होता है उससे मानव जीवन में किस प्रकार से परिवर्तन आ रहा है। अब देखो एग्जाम्पल के लिए यूक्रेन और रसिया का वॉर ले लो, वो भी एक तरह का संपूर्ण वॉर ही है जो रसिया और यूक्रेन के बीच में अभी लड़ा जा रहा है। तो उसको एग्जाम्पल लेके चलते हैं तो बहुत सारे भारतीय स्टूडेंट दिल्ली आए, वापस मतलब अपने घर आए, ठीक है, तो उनके जीवन में किस प्रकार से परिवर्तन हुआ, या फिर यूक्रेन के जो लोग थे एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित हुए तो उनके जीवन में किस प्रकार से इम्पैक्ट किया संपूर्ण वॉर ने, ठीक है, टोटल वॉर ने, वो आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है, समझ में आता है। चौथा यहाँ पे तीसरा चैप्टर, लास्ट चैप्टर इस वाले यूनिट का, गैर राजकीय हिंसा क्या है। गैर राजकीय हिंसा मतलब क्या होता है कि मान लो किसी सरकार या फिर किसी व्यवस्था के खिलाफ की जाने वाली हिंसा को हम गैर राजकीय हिंसा कहते हैं, जिसके अंदर में क्या होता है, लोग ना छुप छाप कर आते हैं और हथियार वो मार मुर के भाग जाते हैं। जैसे कश्मीर में क्या होता था कि सेना कहीं पे पेट्रोलिंग कर रही है तो कुछ लोग आते थे मास्क वास्क पहनकर पत्थर वत्थर मारते थे, भाग जाते थे, ठीक है, बम फोड़ के भाग जाते हैं, ये करते हैं। तो वो क्या है, ये गैर राजकीय हिंसा के तौर पे जाने जाते हैं। भारत के अंदर में गैर राजकीय हिंसा बहुत ज़्यादा मात्रा में कई बार देखने के लिए मिलता है, जिसके अंदर में कुछ जो आदिवासी इलाकों के अंदर में माओवादी होते हैं या फिर जो अलगाववादी होते हैं वो सारे इधर करते हैं। कश्मीर के अंदर में देखने के लिए मिलता है, आ, आ, कश्मीर के साथ साथ में जो पिछड़े इलाके हैं उनके अंदर में देखने के लिए मिलता है, साथ साथ में पंजाब में देखने के लिए मिलता है, जहाँ पे खालिस्तानी की मांग की जाती है, कश्मीर के अंदर में भारत से अलग करने की मांग की जाती है। वहीं पे बहुत सारे जो झारखंड हो गया, बिहार हो गया, यूपी हो गया, वहाँ पे अलग अलग तरह के ग्रुप्स बने हुए जो मतलब हिंसा करती हैं, ठीक है, तो उसको लेकर भी यहाँ पे गैर राजकीय हिंसा के अंदर में आता है, ठीक है, जिसके अंदर में गोरिल्ला युद्ध लड़ा जाता है मेनली, ठीक है, गोरिल्ला युद्ध के ऊपर में फोकस किया जाता है, ठीक है, समझ में आता है। तो ये वाला इस यूनिट के अंदर में आ जाता है दोस्तों। यहाँ पे तीन चैप्टर थे, नॉर्मली युद्ध से रिलेटेड थे, तीनों चैप्टर इंपॉर्टेंट थे। इसमें से दो क्वेश्चन ऑलमोस्ट तय होता है कि बन जाता है क्वेश्चन, एक या दो क्वेश्चन बन जाते हैं, एग्जाम में पूछ भी लिया जाता है, तो थोड़ा सा आप पढ़ लीजिएगा ध्यान से, समझ में आ जाएगा आपको। अगर कहीं पे कोई डाउट रहता है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, और किसी को किसी और भी तरह की हेल्प चाहिए हो तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। Friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. पीछे की वीडियो जो भी यूनिट्स हैं उसकी वीडियो डली हुई है तो वो भी आप देख सकते हैं। अभी लास्ट यूनिट जो आपका आएगा यूनिट नाइन, मैं उसकी वीडियो अभी जस्ट डालने वाला हूँ। तो friends thank you so much, bye bye, take care, all the best.